लहसुन का दाम महाराष्ट्र में अब भी रिकॉर्ड बना रहा है। राज्य की मंडियों में लहसुन का थोक दाम तैंतीस हजार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गया है। इसका मतलब तीन सौ तीस रुपये किलो। इसीलिए रिटेल में उपभोक्ताओं को चार सौ रुपये किलो के भाव पर यह उपलब्ध हो रहा है। राज्य की ज्यादातर मंडियों में इसका दाम चौदह से सोलह हजार रुपये प्रति क्विंटल तक के रेट पर बना हुआ है। आवक बहुत कम रह गई है, इसलिए दाम लगातार बढ़ रहा है। लहसुन के प्रमुख उत्पादक राज्यों में महाराष्ट्र का भी नाम आता है। कृषि क्षेत्र के जानकारों के अनुसार यहाँ पर राज्य में करीब तीन हजार हेक्टेयर में सालाना लगभग तेईस हजार मीट्रिक टन लहसुन पैदा होता है। राज्य में एक तरफ प्याज किसान कम दाम से परेशान हैं, तो दूसरी ओर लहसुन की खेती करने वाले लोगों को खूब फायदा हो रहा है। लहसुन का दाम बढ़ने के पीछे कई कारण बताए जा रहे हैं। इसमें से मुख्य कारण बुवाई और उत्पादन में कमी को बताया गया है। मध्य प्रदेश में लहसुन की सबसे ज्यादा खेती होती है। बताया जा रहा है कि यहाँ लहसुन का उत्पादन कम हो गया है। महाराष्ट्र मध्य प्रदेश से सटा हुआ है, इसलिए राज्य में भी इसका बड़ा असर देखा जा रहा है। फसल खराब होने का भी असर उत्पादन और दाम पर पड़ा है। विशेषज्ञों का कहना कि जनवरी 2023 में किसानों को लहसुन का दाम बहुत कम मिला था, इसलिए उन्होंने इसकी खेती में कटौती कर दी, इसलिए दाम बढ़ रहा है। आपको बता दें कि जलगांव में सिर्फ 41 क्विंटल लहसुन बिकने आया, जहां पर न्यूनतम दाम दस हजार, अधिकतम तैंतीस हजार और औसत दाम इक्कीस हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल रहा। Bureau report, market times TV.